सब सबको एक बार हमारे चैनल की तरफ से वेलकम। इस चैनल इस बार मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ, इस वीडियो में हम दिखाएंगे आप जब नया laptop या कंप्यूटर लेते हैं तो उसमें अपने laptop या कंप्यूटर में आपका नाम बनाना और उसमें कैसे password बनाया जाता है ताकि दूसरा कोई इसको सिक्योर करके ना ले, मतलब आपसे कोई ना ले ले, या आपका जो password है, आपका जो चीज़ है, आपका जो डाटा है वो आपसे सेव रहे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अगर आपके laptop में password या वो डालना है तो सबसे पहले हम चलते हैं सेटिंग में। हम चलेंगे यहाँ पे सेटिंग से चलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे Control Panel ऑलरेडी बाहर रखा हूँ तो मैं Control Panel में चलता हूँ। सबसे पहले हम चलेंगे कहाँ, Control Panel में। Control Panel में जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा इतना सारा ऑप्शन। आपके laptop में शायद ऐसा इंटरफेस होगा, तो आप इसके काम करना, ऐसा इंटरफेस आएगा तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज कर लेना है और आपके जो laptop है या कंप्यूटर है ऐसे इंटरफेस जैसे आएगा। आप यहाँ पे User account जो है इसके ऊपर देखना change account type, इसमें जाके आप क्लिक कर देना। अब क्लिक करते ही आप देख सकते हैं मेरा जो laptop है इसमें मैं अपना फ़ोटो और अपना नाम दे रखा हूँ, तो इसके ऊपर दोबारा मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे आपका एक सही इंटरफेस आएगा जिसमें यहाँ पे चेंज द अकाउंट नेम लिखा हुआ है। इसके ऊपर हमें एक बार क्लिक करना है। तो नॉर्मली मैं इसके ऊपर एक बार क्लिक कर देता हूँ। अब इसके ऊपर क्लिक करते ही देखिए मेरा जो यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, तो मैं अगर इसको चेंज करना चाहता हूँ, बेसिकली मैं यहाँ पे अपना एक दूसरा नाम लिख देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अब मैं यहाँ पे जैसे देखिए नाम लिख दिया। अब नाम लिखने के बाद यहाँ पे जो चेंज नेम है इसके ऊपर मैंने एक बार क्लिक कर दिया। अब देखिए क्लिक करती है तुरंत यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं नाम बदल गया है। तुरंत एक सेकंड के अंदर आपका जो नाम है यहाँ पे बदल गया है। अगर किसी का नाम पहले से दिया नहीं गया है तो डायरेक्ट ऐसे ही एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें नाम लिखना है। तो मैं अपना नाम को पहले चेंज कर लेता हूँ। आप दोबारा देख सकते हैं मेरा नाम को मैं कैसे चेंज कर रहा हूँ। ये देखिए एक क्लिक में ही आपका नाम जो है वो चेंज हो गया। अब यहाँ पे जो अपना जो अकाउंट है वो password से प्रोटेक्टेड है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अगर आपके पास password प्रोटेक्टेड नहीं है तो यहाँ पे password देने का ऑप्शन आएगा, लेकिन यहाँ पे देखिए चेंज password करके है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, आपके पास भी ऑप्शन आएगा। तो अभी फ़िलहाल जो मेरे पास password है इसमें देना पड़ेगा और आपको न्यू password देने के लिए ये दोनों में वो सेम password देना पड़ेगा। अब जैसे ही आप सेम password दोगे तो यहाँ पे आपको एक password का हिंट देना पड़ेगा। जैसे आपने password दिया 1990 तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ। आपने दिया है यहाँ पे ऊपर password दिया कुछ चीज़ का दिया है तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, जैसे आपका कोई एनिवर्सरी हो, किसी का बर्थडे हो या कोई भी यादगार कोई भी डेट हो, कोई भी साल हो, तो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पे चेंज password में क्लिक करते ही आपका laptop में password आ जाएगा। जैसे ही आप ओपन करेंगे, जब आप laptop को ऑन करके ओपन करेंगे उस टाइम ये आपका ये password काम आएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मैं इस वीडियो में सिखा पाया हूँ कि कैसे आपके laptop या कंप्यूटर में नेम डाल सकते हैं और अपना password को सेट कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आप मेरे चैनल में नए हैं तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आपको फिर अगला एक वीडियो लेके हम ज़रूर सामने आएंगे। तब तक के लिए thank you for watching this video.